Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collectivereading है और आज हम देखेंगे कि उनकी करंट feelings और उनकी thoughts आपके लिए क्या हैं, वो कैसा फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं आपके लिए, ये हम जानेंगे। सो, इस रीडिंग को आप मेल के लिए देख सकते हैं, फीमेल के लिए और सेम जेंडर के लिए भी, और रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके लव इंटरेस्ट के साथ, ये सब लोगों के लिए रीडिंग ओपन है। शुरुआत से पहले मैं हमेशा आप लोगों से कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम देखेंगे कि आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी क्या है। सो, आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए सिक्स कार्ड्स मैं लूँगी। इसके अलावा मेरे इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोगों ने मुझे वहाँ पर ज़रूर फॉलो करना है, क्योंकि जब मेरे वहाँ पर टेन के फॉलोअर्स हो जाएंगे मैं आप लोगों के लिए लाइव फ्री टैरो रीडिंग्स किया करूँगी, आप लोगों के क्वेश्चन एंड आंसर्स हुआ करेंगे। I think मुझे ये रख लेना चाहिए। One more card, okay. So जिन लोगों ने ऑलरेडी मुझे इंस्टाग्राम पे किया हुआ है follow, thank you so much. इसके अलावा आजकल मैं collectivereadings इसलिए भी ज़्यादा कर रही हूँ कि मेरे पास टाइम थोड़ा सा शॉर्ट होता है। सो आने वाले दिनों में आ, बहुत सारी पिक ए कार्ड रीडिंग्स मैं आप लोगों के लिए करूँगी, बट आप लोगों ने मेरा थोड़ा सा साथ देना है because आजकल मेरे पास टाइम शॉर्ट है, इसलिए collectivereadings आ रही हैं। और टाइम के हवाले से भी मैं अपोलोजाइज़ करना चाहूँगी क्योंकि समटाइम्स इंटरनेट का इशू हो जाता है तो रीडिंग्स कभी-कभार लेट आ जाती हैं और कभी-कभार मुझे जल्दी अपलोड करना पड़ जाती है। सो टाइम को भी मैं आगे मैनेज करने की पूरी कोशिश करूँगी। So let's start. First we have soulmate. So आप अपने सोलमेट से डील कर रहे हैं इस वक्त, डेफिनेटली सोल कनेक्शन है, बट आप इससे मूव ऑन करना चाहते हैं, बट आप रुक जाते हैं। आप कहते हैं कि ये मेरे सोलमेट हैं, ऐसा कनेक्शन मैंने पहले फील नहीं किया, और फिर आप मूव ऑन नहीं कर पाते। बट यहाँ पर एनर्जी है मूव ऑन करने की। सो कहीं ना कहीं आपके दिल में ये बात है कि आप मूव ऑन करना चाहते हैं because शायद आपके लिए ये एग्जॉस्टिंग होता जा रहा है या आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा ड्रेन हो रही है। And then we have pause. So शायद आपका कनेक्शन स्टक है बहुत ज़्यादा, इसके अंदर प्रोग्रेस नहीं हो रही, मूवमेंट नहीं हो रही, आपके पर्सन कोई एक्शन नहीं ले रहे, चीज़ें बिल्कुल रुकी हुई हैं। सो आपको डेफिनेटली ये चीज़ बहुत ज़्यादा पिंच कर रही है, परेशान कर रही है, और इसी वजह से शायद आप मूव ऑन करने का सोचते हैं। And then we have fake. So maybe आपको ऐसा लगता है कि वो फेक कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, वो फेक हैं, वो अपनी ट्रू सेल्फ आपको नहीं दिखा रहे, एक मास्क है।
फेक कर रहे हैं वो अपने इमोशंस को, अपनी बातों को। And next we have third party. So maybe ये थर्ड पार्टी फेक है, uh, आपके पर्सन थर्ड पार्टी में इन्वॉल्व नहीं है, वो जानते हैं कि थर्ड पार्टी फेक है। सो ये मैसेज भी यहाँ पर आ रहा है। And then we have call text. So maybe आप लोग लेस टू नो कॉन्टैक्ट में हैं, आप उनके कॉल का या टेक्स्ट का वेट कर रहे हैं इस वक्त। डेफिनेटली ये मैसेजेस आप लोगों के लिए आ रहे हैं। सो लेट्स सी कि उनकी करंट feelings और thoughts आपके लिए क्या हैं। सो, सबसे पहले ओवरऑल feelings होंगी, कार्ड्स मैं यहाँ से इंटुइटिवली निकालूंगी। We have Knight of Pentacles, then we have Four of Cups, Four of Swords, double four यहाँ पर आया है, फोर किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। And then we have the Moon. Okay, very interesting. So कुछ लोगों के लिए I feel के कनेक्शन शुरू हुआ ही नहीं, और कुछ लोगों के लिए I feel कि आपके पर्सन को आपने जो ऑफ़र दी, आ, उन्होंने उस ऑफ़र को एक्सेप्ट नहीं किया, उन्होंने रिजेक्ट किया किसी ना किसी अंदाज में, आपको बड़ा बैड फील करवाया है किसी ना किसी अंदाज में। यहाँ पर ये हाईलाइट हो रहा है। बट वो आपके इस कनेक्शन के बारे में सोच बहुत ज़्यादा रहे हैं, बहुत सीक्रेटिव हैं, आपको कुछ नहीं बता रहे हैं। I also feel कि शायद आ, शुरुआत से अब तक वो आपको अपनी feelings नहीं बता रहे, कुछ ऐसा भी नज़र आ रहा है, वो आपको ठुकरा रहे हैं बार बार। लेकिन I feel कि अब उनको ऐसा महसूस होता है कि शायद अब अगर वो आपको कुछ ऑफ़र करेंगे तो आप उन्हें ठुकरा देंगे, कुछ ऐसी वाइब भी आ रही है। सो ओवरऑल एनर्जी है थ्री ऑफ वॉन्ड्स की, जो कि वेटिंग की एनर्जी है। आ, आप लोग वेट कर रहे हैं, आपने शायद, कुछ लोगों ने शायद बहुत ज़्यादा वेट किया, क्योंकि सब लोगों के लिए ये नहीं होगा कि ये नया कनेक्शन है। सो आपने मैसेजेस को वैसे लेना है जैसे आपसे रेजोनेट करें। सो, एक वो ग्रुप है जिनका कनेक्शन शुरू नहीं हुआ, कन्फेशन नहीं आया। दूसरा ग्रुप वो है जो काफ़ी अरसे से वेट कर रहे हैं, और कुछ लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन हो सकता है। सो, आप लोग बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हैं कि कोई चेंज आए। आपने बहुत सब्र से काम लिया और आपने हर तरह से अंडरस्टैंड करने की कोशिश की और आपने सोचा कि शायद मेरा मिरेकल हो जाए, थोड़ा सा मुझे और वेट कर लेना चाहिए, बट अभी तक कोई मिरेकल हुआ नहीं है। लेकिन थ्री ऑफ वॉन्ड्स बहुत अच्छा कार्ड है, पॉजिटिव कार्ड है, और इसमें यह भी बताया जाता है कि आपने जिस भी चीज़ का वेट किया है वो आप तक आ जाएगी, बस आपको थोड़ा और पेशेंट रहना है। बट आपकी मैनिफेस्टेशन करीब है, थोड़ा और इंतज़ार कीजिए, इसकी ये एनर्जी भी है। ये बड़ा ऑप्टिमिस्टिक पॉजिटिव कार्ड है। सो आप पॉजिटिव रहिए, ऑप्टिमिस्टिक रहिए, कुछ ना कुछ बेहतरी आप लोगों के लिए आएगी। सो आपको ये भी कहा जा रहा है कि अभी आपने मूव ऑन भी नहीं करना है।
फोर्स मत कीजिए किसी भी डिसीजन को, ये भी कहा जा रहा है, बिकॉज आप लोग कोशिश करते हैं मूव ऑन करने की, फिर रुक जाते हैं। आप लोग अपने आप से कहते भी होंगे कि मुझे मूव ऑन करना है, मैंने कर लिया है, बट डीप डाउन आपका दिल अभी भी वहीं पर स्टक है, उन्हीं पर स्टक है। सो इट्स ओके, अगर आप किसी से प्यार करते हैं, आप एम्ब्रेस करें इन इमोशंस को और लेट गो कर दीजिए, डिवाइन पर छोड़ दीजिए, हायर पावर पर छोड़ दीजिए और फिर देखिए कि क्या होता है। सो, यहाँ पर स्टार साइंस मैं अभी आपको बताऊंगी, अभी और भी बहुत से कार्ड्स हम देखेंगे, फिर मैं स्टार साइंस भी डिस्कस कर लूँगी। बट ये आपके पर्सन की ओवरऑल एनर्जी आई है कि वो बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। आई ऑल्सो फील कि शायद आ, वो फीवर है उन्हें या वो बीमार हैं, रेस्ट की उन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ये भी महसूस हो रहा है कुछ लोगों के लिए। And with the moon definitely आपकी बातचीत या तो कम है या हो ही नहीं रही है इस प्रेजेंट टाइम में। सो वो बहुत ज़्यादा सीक्रेटिव है, अपने दिल की बात शेयर नहीं करते हैं। And of course with the knight of pentacles बहुत स्लो हैं। And then we have the sun, ये आपके लिए feelings हैं उनकी। Okay, very interesting. Wow, we have two of cups. Wow, we have the world, two sorry the lovers. Wow, strength, बहुत खूबसूरत कार्ड्स आ गए। सो लेट्स सी क्या और क्या आता है। Three more cards, spirit, three. Oops oops oops, energy बहुत ज़्यादा है आई फील. ओके, सो यहाँ पर भी फोर ऑफ कप्स शो हो रहा है। सो डेफिनेटली आपके पर्सन ने अप्रिशिएट नहीं किया आपको अभी तक आपकी एफर्ट्स के लिए। आ, बड़ा सेल्फिश सा एटीट्यूड उनका रहा है आपकी तरफ। The empress, eight of swords and page of swords. Appreciate नहीं किया उन्होंने आपको, मुझे बहुत ज़्यादा ये वाइब आ रही है। So bottom of the deck we have five of swords. आपकी रिसेंटली लड़ाई हुई है, डेफिनेटली बड़ा कन्फ्लिक्ट नज़र आ रहा है, बहुत ज़्यादा परेशान हैं आप अपने दिमाग में और आपके पर्सन भी बहुत ज़्यादा परेशान हैं। आई ऑल्सो फील कि आपके पर्सन ने आपके साथ बहस बहुत की है या उनको बहस करने की बहुत आदत है और बड़ी उनकी कोशिश होती है कि वो गिव अप ना करें बहस पर, you know, और वो बहस में बहुत आगे तक जाते हैं और इस वजह से आप लोगों की लड़ाई शायद बहुत ज़्यादा बढ़ गई। बट ये एक बड़ा स्पेसिफिक मैसेज था, ये सबके लिए नहीं था। बाकियों के लिए आई फील कि आप लोग परेशान हैं, डेफिनेटली आपके जहन में बहुत कन्फ्यूजन है, आपको बड़ा डिफीटेड सा महसूस हो रहा है, आपको ऐसा महसूस हो रहा है जैसे आप हार गए हैं। ये एक जंग थी, एक ज़िंदगी की लड़ाई थी जो जिसमें आप बड़ा डिफीटेड खुद को फील कर रहे हैं। सो ऐसा मत फील कीजिए, बिकॉज़ आप ये एम्प्रेस हैं और आप बहुत स्ट्रॉन्ग और पावरफुल हैं। ये आपकी एनर्जी है, द व्यूअर, चाहे आप मेल हो या फीमेल, आपके अंदर बहुत पावर है, बहुत ताकत है आपके अंदर और आप जो भी चाहें मैनिफेस्ट कर सकते हैं। आप लोग मास्टर मैनिफेस्टर्स हैं और आपने ज़िंदगी में बहुत कुछ अचीव किया है, आप में बहुत विजडम है और इस एम्प्रेस तक आना कोई आसान काम नहीं होता है।
बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद, ज़िंदगी में बहुत कुछ खोने के बाद, बहुत स्ट्रगल करने के बाद ये वाला फ़ेज़ आता है एम्प्रेस का। सो आई फील कि आप लोगों ने ज़िंदगी से बहुत से लेसन्स लिए हैं और शायद आप इसी वजह से भी कभी कभार टूट जाते हैं कि और कितने लेसन्स आपने लेने हैं। कभी कभार आप इसलिए भी परेशान हो जाते हैं, एग्जॉस्ट हो जाते हैं कि अब और कितनी दफ़ा आपको ये लेसन्स लेने हैं ज़िंदगी से। सो कोई बात नहीं, कीप गोइंग, इसी का नाम ज़िंदगी है और हम इस पूरी ज़िंदगी में जब तक सांस ले रहे हैं तब तक सीखते रहते हैं, इवॉल्व होते रहते हैं। सो इस पर आप लोगों ने सैड नहीं होना, इसको एम्ब्रेस करें कि आप यूनिक हैं, आप बेस्ट हैं और आपका इस दुनिया में आना बेकार नहीं था। मे बी आप हीलर्स हों, बट खैर ये एक अलहदा टॉपिक है, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगी आपका लाइफ पर्पस क्या है। बट डेफिनेटली हीलिंग वाइब्स आ रही हैं, आप में से कोई बहुत ज़्यादा हीलिंग है, कोई हीलर हो सकता है लिटरली। बट एनीवेज यहाँ पर स्टार साइंस डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है, पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो है, लीब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस है। यहाँ पर लियो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आ रहा है, दो लियो कार्ड्स हैं यहाँ पर। सो एरीज, सैजिटेरियस भी आप ऐड कर लीजिए, सारे स्टार साइंस यहाँ पर रिप्रेजेंट हो रहे हैं। So regardless of star signs अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो वो आपके लिए क्या फील करते हैं इस प्रेजेंट टाइम में? डेफिनेटली वो आपके साथ एक सोल कनेक्शन महसूस करते हैं। I mean two of cups और द लवर्स, बहुत ज़्यादा प्यार, डिवाइन लव इसको कहा जा सकता है कि डिवाइनली गाइडेड ये कनेक्शन था। अब मैं ये नहीं आपसे कहूँगी कि आ, आप दोनों की जो यूनियन है वो भी डिवाइनली गाइडेड है, बिकॉज़ ये तो डिवाइन सोर्स ही जानते हैं। बट डेफिनेटली डिवाइन का हाथ, हायर पावर इस कनेक्शन में हमेशा से रही। ये कनेक्शन डिवाइनली गाइडेड था, इनसे आपका मिलना आपकी डेस्टिनी में लिखा था, बिकॉज़ ये कनेक्शन इसने कुछ आपको सिखाया या उनको सिखाया या सिखाएगा, कोई ना कोई इस कनेक्शन में लेसन भी है और ब्लेसिंग भी है। ये कनेक्शन सिर्फ आपको हर्ट करने के लिए नहीं आया। आई ऑल्सो फील के ऐसे वक्त भी आए जिनमें आपको बहुत खुशी मिली, जिनमें आपने ज़िंदगी को सही अंदाज में जिया, राइट? और उन्होंने भी बहुत इन्जॉय किया, उन्हें भी हैप्पीनेस फील हुई आपके साथ, अभी भी होती है जब आपके बारे में सोचते हैं। और आने वाले वक्त में भी आप लोग एक्सपीरियंस करने वाले हैं बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस और अबंडेंस, क्योंकि द सन, स्ट्रेंथ, ये सारे कार्ड्स बहुत खूबसूरत और अबंडेंस के हैं। सो आई फील कि ये जो एक स्ट्रगल थी आपके इस कनेक्शन में वो पास्ट में रह गई है। आपके पर्सन ने एक नया पर्सपेक्टिव गेन किया है, अगर तो आप लोग सेपरेशन में हैं, और अगर सेपरेशन में नहीं भी हैं तो भी आपके पर्सन आपको एक न्यू लाइट में देख रहे हैं, एक नई लाइट में। मे बी उनको रियलाइज़ हो गया है कि वो आपसे प्यार करते हैं। पहले वो नहीं रियलाइज़ करना चाहते थे, पता था उन्हें, बट वो एम्ब्रेस नहीं करना चाहते थे फॉर वट एवर रीज़न। वो नहीं मानना चाहते थे कि उन्हें आपसे प्यार है, बट now they know के दे लव यू। उन्हें रियलाइज़ हो रहा है कि वो आपसे प्यार करते हैं, वो आपसे डीपली कनेक्टेड हैं। उन्हें ये महसूस हो रहा है कि वो आपसे दूर नहीं जा पा रहे हैं, बट वो किसी किसी मसले में स्टक हैं। और यहाँ पर फिर से इंडिकेशन आ रहा है लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप का। आई ऑल्सो फील कि आपके पर्सन uh, का कोई गोल है, कुछ है जिसे वो कंप्लीट करना चाहते हैं और अभी किसी मसले में वो फंसे हुए हैं, स्टक हैं। um, उन्हें ये भी फील हो रहा है कि वो आपसे कम्युनिकेशन को कैसे ओपन करें अगर कम्युनिकेशन अभी नहीं हो रही है। आपके पर्सन आपके साथ बहुत अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पाते हैं। आई ऑल्सो फील कि कम्युनिकेशन गैप है, यानी वो एक्सप्रेस उस तरह से नहीं कर पाते, एक्सप्रेसिव उस तरह से नहीं है जिस तरह से आप चाहते हैं कि वो एक्सप्रेस करें। आप लोगों के कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे हैं, आप अपने आइडियाज़, अपने दिल की बातें बहुत अच्छे से शेयर करते हैं, बट वो अभी शेयर नहीं कर पाते हैं, वो नहीं बता पाते हैं कि वो कैसा फील करते हैं। और वो ये जानबूझकर नहीं करते हैं, ये उनकी एनर्जी है, वो नेचुरली ही ऐसे हैं। आ, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि शायद उनके कुछ फियर्स हैं, कोई पास्ट ट्रॉमा हो सकता है जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा ओपन अप नहीं होते हैं, बट डेफिनेटली इस वक्त वो आपका सोशल मीडिया स्टॉक कर रहे हैं, उनकी नज़र है आपके ऊपर, वो क्यूरियस हैं आपके बारे में, जानना चाहते हैं आपके बारे में, इंटरेस्टेड हैं आप में, प्यार भी करते हैं आपसे और आपके साथ बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस फील करते हैं वो। उन्हें ये भी डर है कि अगर अब वो आपको लव ऑफ़र देंगे तो शायद आप ठुकरा दें, शायद अब आप मूव ऑन कर जाएं। आई ऑल्सो फील ये भी एक वाइब आ रही है कि शायद अब आप उनसे मूव ऑन कर रहे हैं। जब भी आप ऐसा सोचते हैं उन्हें भी महसूस होता है, बिकॉज एनर्जेटिकली आप लोग कनेक्टेड हैं, सो उन्हें भी महसूस होता है कि आप उनसे दूर जा रहे हैं और वो आ, नहीं आपसे दूर जाना चाहते, वो नहीं चाहते कि आप उनकी ज़िंदगी से जाएं, वो डेफिनेटली आपको अपनी ज़िंदगी में रखना चाहते हैं, बिकॉज ये कनेक्शन उनके लिए भी बहुत डिफरेंट रहा, आ, बहुत यूनिक रहा। आप देखिए कितनी डिवाइन एनर्जी है, the lovers, two of cups, the sun, strength, the empress. बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है आपके कनेक्शन में। आपके पर्सन ये फील करते हैं कि आप फैमिली मटेरियल हैं, आप वाइफ हस्बैंड मटेरियल हैं और आप ही हैं उनके लिए। आई ऑल्सो फील कि जब आप उनकी ज़िंदगी में आए, they were not looking for love, उन्हें प्यार नहीं चाहिए था। आ, वो अपनी ज़िंदगी में कुछ और चीज़ों पर शायद उनका फोकस था, प्यार पर उनका फोकस नहीं था जब आप उनकी ज़िंदगी में आए हैं। और शायद इसलिए भी वो आपके साथ बहुत अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पाए, कभी कभी आपके साथ कनेक्ट नहीं कर पाए डीपर लेवल पर, बिकॉज़ वो नहीं ढूंढ रहे थे प्यार।
और अब उन्हें रियलाइज़ हो रहा है कि ये जो इतना डिवाइन कनेक्शन उन्होंने एक्सपीरियंस किया आपके साथ, वो इस कनेक्शन को अब खोना नहीं चाहते हैं। उन्होंने शायद ये अब रिसेंटली रियलाइज़ किया है, मे बी कुछ लोगों के लिए बहुत देर हो चुकी हो, बट येस उनकी feelings में ये है और उनकी thoughts में भी आप हैं। ऐसा नहीं कि वो आपके बारे में नहीं सोचते, वो आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बट शायद वो अभी एक्शन लेने की पोजीशन में नहीं है। ये भी मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है, बिकॉज़ आप देखिए कि एक्शन के कार्ड्स यहाँ पर बहुत कम हैं। आपके पर्सन डीपली आपके बारे में सोचते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, आपके लिए फील भी बहुत ज़्यादा करते हैं, but right now they feel कि वो कोई एक्शन लेने की पोजीशन में नहीं है, वो कुछ बहुत आपके लिए कर नहीं पा रहे हैं, शायद आपको बहुत ज़्यादा अटेंशन नहीं दे पा रहे या आपसे कमिट नहीं कर पा रहे for whatever reason, but इस वक्त एक्शन बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा। वही पॉज वाली एनर्जी यहाँ पर नज़र आ रही है। प्यार है, सब कुछ है, कनेक्शन है, पोटेंशियल भी है लॉन्ग टर्म की, आप दोनों की शादी भी हो सकती है, यूनियन भी हो सकती है, बट अभी एक पॉज है for whatever reason, pause यहाँ पर नज़र आ रहा है। सो लेट्स सी कि वो और आपके लिए क्या फील करते हैं। ओके, सो हमने फैमिली की बात की और आप देखिए फाउंडेशन एंड अचीवमेंट्स 4, ये आई थिंक ये 1111 कार्ड है, twin flame soulmate card. So ये डीपर कनेक्शन का कार्ड भी है, ये रिचुअल्स का कार्ड भी है, ये मैरिज का कार्ड भी है, फैमिली का कार्ड भी है। सो इसके बहुत से मीनिंग्स हैं, बट एक मीनिंग जो यहाँ पर आ रहा है वो डीपर कनेक्शन का है। वो आपको अपने सोलमेट की तरह देखते हैं, चाहे उन्हें पता हो या ना हो कि सोलमेट या ट्विन फ्लेम क्या होता है, लेकिन वो ये सोचते हैं कि आप फैमिली मटेरियल हैं और एक दिन वो आपके साथ फैमिली बनाएंगे, आपके साथ वो डीपर कनेक्शन बनाएंगे अगर कनेक्शन अभी तक नहीं बना है। सो यहाँ पूरी पोटेंशियल है कि आपका इनके साथ एक डीप कनेक्शन बनेगा, love connection. So let's see कि वो और आपके लिए क्या फील करते हैं। वी हैव ट्रांसफॉर्मेशन। सो आपने उन्हें चेंज किया है किसी ना किसी तरह से, वो ये सोचते हैं। And bottom of the deck we have emotional withdrawal. So इस वक्त वो इमोशनली शायद आपके लिए अवेलेबल नहीं है, वो आपके साथ कनेक्ट नहीं कर रहे हैं। हालांकि आप लोग, जैसे मैंने कहा कि सोल लेवल पर बिल्कुल कनेक्टेड हैं, बट आपको टाइम नहीं दे रहे। आई फील कि वो जो कंसिस्टेंसी आप चाहते हैं, वो जो आप चाहते हैं कि एक इंसान पता चले कि एक इंसान एफर्ट कर रहा है, वो इन है आपकी ज़िंदगी में, वो एफर्ट अभी नहीं डाल पा रहे हैं फॉर वट एवर रीज़न। फिर से मैं ये कहूँगी उसकी डेप्थ में हम नहीं जा रहे कि वो क्यों ऐसा नहीं कर पा रहे, बट डेफिनेटली वो बड़े सैड हैं, बहुत ज़्यादा सैड हैं कि वो क्यों नहीं ऐसा कर पा रहे। मे बी ये उनकी नेचर है, थोड़े से वो इर्रिस्पॉन्सिबल हैं, वो नहीं कर पाते हैं, उन्हें याद नहीं रहता है। अब आप कहेंगे कि जिससे प्यार हो, आम, उसको इंसान नेचुरली अप्रोच करता है और नेचुरली उससे कांटेक्ट करता है। सो समटाइम्स you know कि हर इंसान दूसरे से डिफरेंट है और ये एक वजह हो सकती है कि आपके पर्सन का सोचने का तरीका आपसे बहुत डिफरेंट है और वो थोड़े से इर्रिस्पॉन्सिबल हो जाते हैं, समटाइम्स भूल जाते हैं। बट इसका ये मतलब नहीं है कि उन्हें प्यार नहीं है आपसे, बिकॉज़ लव तो यहाँ पर प्रेजेंट है, क्योंकि आप देखिए सारे कार्ड्स लव को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सो डेफिनेटली लव इस कनेक्शन में है, अगर आप इस एनर्जी से रेजोनेट कर रहे हैं। सो दो कार्ड्स हमारे पास और आ गए हैं उनकी feelings को लेकर। We have door to personal healing and happiness. So आपने उनके लिए ये हीलिंग की डोर ओपन अप की है। आपका उनकी ज़िंदगी में आना बड़ा हीलिंग, बड़ा स्वीट लविंग एक्सपीरियंस था। और ये ट्रांसफॉर्मेशन देखिए, अमेजिंगली ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड उससे पहले आया था कि आपने उन्हें चेंज किया है, कोई ना कोई चेंज आप उनकी ज़िंदगी में लेकर आए हैं और ये चेंज बड़ा हीलिंग था उनके लिए, बहुत ज़्यादा, और बहुत लाइट था। सो डेफिनेटली आपके पर्सन को हीलिंग की ज़रूरत थी और हैप्पीनेस तो आपने उन्हें दी ही है, because we have this sun card and then we have angel of love. उनके लिए आप एंजल ऑफ लव हैं लिटरली। आज इस कार्ड का यही मीनिंग आ रहा है। वो समझते हैं कि आप एक एंजल हैं, एंजेलिक वाइब्स हैं आपकी, आप अर्थ एंजल हैं, आप बहुत प्योर हैं और मे बी आप जैसे इंसान से वो पहली दफ़ा मिले हैं जो इतना एंजेलिक हो, जो इतना स्वीट हो, जिसका दिल इतना बड़ा हो, जिसके दिल में कोई बुराई नहीं है। सो आपकी जो वाइब्स हैं, जो आपकी एनर्जी है, वो उनके लिए बहुत हीलिंग है, बहुत सूदिंग है, बहुत कंफर्टिंग है। सो आपसे उन्हें बहुत प्यार है और आपने उन्हें बहुत ज़्यादा हील किया है, बहुत ज़्यादा। चाहे वो आपसे ये बात कहें या ना कहें, बट उनकी feelings, उनकी thoughts में यही है कि आपने उन्हें हील किया है। जब वो आपसे मिलते हैं तो अपने सारे दुख, सारी स्ट्रगल सब भूल जाते हैं। और शायद किसी पॉइंट पर उन्हें बड़ा इंटिमिडेट किया इस कनेक्शन ने, बिकॉज़ ये इंटेंस था और इस कनेक्शन ने जितना उन्हें हील किया, उन्हें लगा कि शायद वो अब आपके बिना जी ही नहीं पाएंगे, बिकॉज़ आप उनके लिए बहुत ज़रूरी हो गए हैं, बहुत लाजिम हो गए हैं। सो ये कनेक्शन बड़ा इंटेंस रहा है हमेशा और शायद ये एक वजह थी कि वो ओपन अप नहीं होते थे। बट डेफिनेटली अब वो रियलाइज़ कर रहे हैं कि उन्हें इससे डरने की ज़रूरत नहीं है, उन्हें ओपन अप होने की ज़रूरत है, उन्हें फेक करने की ज़रूरत नहीं, उन्हें मास्क पहनने की आपके सामने ज़रूरत नहीं है। वो ओपन अप हो सकते हैं, वो सेफ़ हैं, वो आपकी प्रेजेंस में, आपकी एनर्जी में बिल्कुल सेफ़ हैं, वो आपके साथ शेयर कर सकते हैं, वो रियलाइज़ कर रहे हैं ये। एंड आई फील कि बहुत जल्द ये चेंज, ये ट्रांसफॉर्मेशन उनके अंदर आपको नज़र आएगी। सो ये बहुत ही अमेजिंग रीडिंग रही है। अब आपके लिए हम सॉन्ग्स देख लेते हैं। कुछ लोगों ने बोला कि आप सॉन्ग्स चेंज कर लीजिए, क्योंकि बार बार समटाइम्स रिपीट हो रहे हैं कुछ सॉन्ग्स, बट मैं आपके सामने निकालती हूँ, खुद ही हाईलाइट हो जाते हैं। बहुत से सॉन्ग्स हैं जो अभी तक किस, आ, किसी भी रीडिंग में नहीं आए।
सो आई होप कि आज कुछ डिफरेंट सॉन्ग्स आएँ, बट मैं इसमें ऐड भी करूँगी नए songs. So anyways, first song is हर किसी को नहीं मिलता यहाँ प्यार ज़िंदगी में, खुश नसीब हैं वो जिनको है मिली ये बहार ज़िंदगी में। Very beautiful song. सो ये आपका मानना है, मुझे लगता है आप लोग रियलाइज़ करते हैं कि हर किसी को इतना प्यार नहीं मिलता। शायद आप ये भी सोचते हो कि काश आपको आपके ही जैसा कोई मिल जाए जो आपसे बहुत प्यार करे और सच्चे दिल से करे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन को भी ये बात रियलाइज़ हो रही है कि हर किसी को प्यार नहीं मिलता है। सो अगर मिल रहा है इतना डिवाइन लव तो उसे एम्ब्रेस करना चाहिए, राइट? उनको ये रियलाइज़ हो रहा है। एंड then we have बर्बाद मोहब्बत की दुआ साथ लिए जा। आई थिंक ये लैला मजनू का सॉन्ग था, काफ़ी पुरानी मूवी है लैला मजनू, उसका सॉन्ग है ये, बट ये सॉन्ग बहुत अच्छा है एंड आई थिंक ये मोहम्मद रफ़ी का सॉन्ग है और ये बहुत अच्छा सॉन्ग है, आप लोग ज़रूर सुनिएगा। बट इसमें शादी हो रही होती है लड़की की, राइट? बर्बाद मोहब्बत की दुआ साथ लिए जा, बहुत ज़बरदस्त इंटेंस सॉन्ग है, बड़ा सैड है और ये बड़ा स्पेसिफिक मैसेज होगा कि शायद आप में से कोई शादी कर रहा हो या उन्होंने शादी कर ली हो, ये हो सकता है किसी के लिए। सो, अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आ जाते हैं, उस पर आपने फोकस करना है और हम देखेंगे कि आपका आंसर येस है या no. So let's start. Three cards हम लेंगे। We have yes, no and no. So आप लोगों का आंसर अभी नो है और जब नो आता है आप लोगों ने सैड नहीं होना। Now is not the right time आपसे कहा जा रहा है। एनर्जीज चेंज होती रहती हैं एंड you know कि हम जब अपना माइंडसेट चेंज करते हैं उसी वक्त हमारे हमारे इर्द गिर्द सारी एनर्जी चेंज हो जाती है, उसी वक्त चीज़ें बदलना शुरू हो जाती हैं, जैसे हम चाहते हैं वैसे बदलना शुरू हो जाती हैं। सो, आप लोगों ने सैड नहीं होना। Now is not the right time आपसे ये कहा जा रहा है। और कभी कभार कुछ लोगों ने इस तरह का भी क्वेश्चन किया होता है जो नो में जवाब आए तो बड़ा पॉजिटिव रहता है। सो, ऐसा भी होता है समटाइम्स। सो एनीवेज, अब हम आपके लिए लेटर्स और नंबर्स देख लेते हैं। आपका नेम इनिशियल, आपके पर्सन का नेम इनिशियल, किसी का पूरा नेम भी बन सकता है। Life path number, house number, car number, कुछ भी इस तरह से आप लोग देख लीजिएगा। कोई वर्ड भी अगर आप लोग इसमें से बना सकें, हो सकता है कि वो आपसे रेजोनेट कर जाए। So first we have nine nine nine. So ये कंप्लीशन का नंबर है, चीज़ें कंप्लीट होने वाला है एक cycle. And then we have B N K. So nine isolation का नंबर भी है समटाइम्स। मे बी आपके पर्सन ने खुद को बहुत आइसोलेट किया हुआ है या आपने आइसोलेट किया हुआ है। M F Z Z W F number four K M X H V V seven number five F B U W number seven N V P I A three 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 zero. इसको आप ओ भी कह सकते हैं। सो ये आप लोगों के लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए आपसे कैसे रेजोनेट करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपको पसंद आया, हेल्पफुल रहा, आपने मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगियों में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.